Hello friends, welcome back. Python complete करने की सीरीज में आज हम लोग देख रहे हैं and or statement in Python. And statement अलग है और और स्टेटमेंट अलग है। अभी तक हमने देखा लास्ट वीडियोस में कि हमें conditional statement कैसे इस्तेमाल करने हैं, if else, if इल और नेस्टेड if, nested if else वगैरह ये सारा। लेकिन अब हम देख रहे हैं कि एंड ऑपरेटर और और ऑपरेटर कैसे इस्तेमाल होते हैं। तो पहले हम देखते हैं कि एंड कैसे इस्तेमाल होता है। कंडीशंस लगाने के लिए भी एंड का इस्तेमाल कर सकते हैं और कई जगह इस्तेमाल होगा, हम आगे देखेंगे। मान लीजिए हमने ए एक वेरिएबल लिया और बी एक वेरिएबल लिया, इनमें दोनों में हमने दो वैल्यू असाइन कर दी है, ट्वेंटी एक में असाइन कर दिया, एक में टेन असाइन किया। और अब हम चेक करने वाले हैं कि if A assign A equal to ten हो और एंड लिख दिया हमने बी इक्वल्स टू ट्वेंटी हो, तो अगर ये दोनों कंडीशन सही हो तो प्रिंट होना चाहिए ओके। तो हमने यहाँ पर लिखा ओके। अगर ना हो not okay या जो भी हम प्रिंट करना चाहते हैं तो हम यहाँ पर अभी लिख देते हैं not okay print. तो आप समझ रहे हैं सिंपल सा हमने कंडीशन लिया हुआ है। अगर ये दोनों कंडीशन ट्रू होंगी तो ही ये इफ वाला कंडीशन पूरी तरह से ट्रू होगा, और अगर ये पूरी तरह से इफ वाला ट्रू होगा तो प्रिंट होगा ओके, नहीं तो लास्ट वाला इल्स वाला स्टेटमेंट चलेगा और not okay print होगा। तो एक बार हम रन करते हैं इसको, ठीक है। तो अभी देखिए हमारे पास ओके प्रिंट हो रहा है, इसका मतलब कि दोनों कंडीशंस ट्रू हैं। तो एंड का इस्तेमाल हम इस तरह से भी कर सकते हैं। एंड मतलब होता है साथ में, तो दोनों कंडीशन ट्रू होनी चाहिए। इसी तरह से और का इस्तेमाल हम करेंगे, लेकिन और का इस्तेमाल करने का मतलब है कि और का मतलब होता है अथवा की जगह हम लिख देते हैं और, और एक यहाँ पर हम कंडीशन ट्रू कर एक हम यहाँ पर चेंज कर देते हैं, यहाँ पर हमने कर दिया थर्टी, ठीक है। तो पहले वाले के लिए कंडीशन अब चेंज हो गई। देखिए यहाँ पर लिखा है बी इक्वल्स ट्वेंटी होना चाहिए और यहाँ पर भी लिखा है बी इक्वल्स ट्वेंटी होना चाहिए। तो यहाँ पर एक कंडीशन ए इक्वल्स टेन तो ट्रू हो गया और बी इक्वल्स ट्वेंटी फॉल्स हो गया। तो इस वाले में फॉल्स हो गया एक बार और इस वाले में भी एक बार फॉल्स होगा कंडीशन। तो और क्या होता है, और आपका जितनी भी कंडीशन दी गई हो उनमें से कम से कम एक ट्रू होना चाहिए तो रिजल्ट ट्रू वाला आता है, और एंड होता है कि दोनों ट्रू होना चाहिए तो ही ट्रू वाला आएगा, ठीक है। तो हम दोनों को एक बार रन करते हैं। अब रन करके देखते हैं, पहले वाले में आया not okay और दूसरे में आया ओके। इसका मतलब यहाँ पर अब कंडीशन क्या हो रही है, फॉल्स हो रही है इफ वाली, क्योंकि ए में असाइन किया गया है टेन, ये तो बराबर है, जबकि बी में असाइन किया गया है ट्वेंटी, ये फॉल्स हो गया। तो इल्स वाला स्टेटमेंट चल गया। और नीचे वाले में ए में टेन है और बी में ट्वेंटी है, तो ये वाली स्टेटमेंट तो फॉल्स हो रही है लेकिन ये वाली ट्रू हो रही है, तो ओके वाला ये वाला स्टेटमेंट चल गया और ओके प्रिंट हो गया। तो फुलफिल जो है हमारा एंड ऑपरेटर क्या करता है, दोनों कंडीशन ट्रू होने पर ट्रू रिजल्ट देगा और, और किसी एक के ट्रू होने पर भी ट्रू रिजल्ट देगा।
तो इस तरह से हम एंड और और ऑपरेटर का इस्तेमाल कर पाएंगे। एक प्रोग्राम हम देखते हैं, मान लीजिए हमारे पास तीन संख्याएं हैं और हमें ये पता करना है कि तीन में सबसे बड़ी संख्या कौन सी है, तो भी हम इस ऑपरेटर का इस्तेमाल कर सकते हैं एंड का। तो पहले हमने यहाँ पर मान लीजिए चेक कर लिया कि इफ ए बराबर टेन हो, बी बराबर थर्टी हो, तो हम यहाँ पर प्रिंट करेंगे। तो हम एक बार चेक करेंगे कि ए ग्रेटर देन हो बी से और ए ग्रेटर देन हो सी से, तो हो जाएगा A is greater value, A is greater value. ठीक है, अगर ए हमारा बी से बड़ा होगा और ए हमारा सी से बड़ा होगा तो ए ही बड़ा हो जाएगा। इसके बाद वापस हम चेक करेंगे elif B is greater than C, अगर हमारा ए बड़ा नहीं होगा तो बी बड़ा होगा, तो ए हम सिर्फ सी से चेक कर ले क्योंकि ए को बी से हम चेक कर चुके हैं। तो चाहे तो आप यहाँ ऐसा भी लिख सकते हैं B is greater than C and B is greater than A. अगर इस तरह हो तो इसका मतलब ये हुआ कि बी बड़ा है, तो हमने यहाँ प्रिंट कर दिया बी इज ग्रेटर वैल्यू। तो अब अगर ए बड़ा होगा तो ए प्रिंट हो जाएगा, बी बड़ा होगा तो बी प्रिंट हो जाएगा। तो ए को हमने चेक कर लिया, बी को हमने चेक कर लिया, सी को चेक करने की जरूरत ही नहीं है, तो हम इल्स में लिख देते हैं कि सी बड़ा होगा। तो इस तरह से हमने एंड का उपयोग करके ये प्रोग्राम बनाया है। एक बार हम जरा चला कर देखते हैं, रन करके देखते हैं। वैसे अभी आना चाहिए सी इज ग्रेटर वैल्यू। एक बार रन करते हैं तो देखिए सी इज ग्रेटर वैल्यू आ रहा है। हम एक बार प्रोग्राम को फिर से चलाते हैं और इस बार हम बी वाले में बड़ी वैल्यू रखते हैं। मान लीजिए हमने यहाँ पर रख दिया 80 और इसको रन करते हैं, बी इज ग्रेटर वैल्यू। तो बिल्कुल सही प्रोग्राम है। इस तरह से आप एंड स्टेटमेंट का इस्तेमाल कर सकते हैं। आई होप आपको एंड और और में दोनों में डिफरेंस समझ में आया होगा और कैसे इस्तेमाल करते हैं ये समझ में आया होगा। ये लॉजिकल टर्म्स बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होते हैं जब हम सॉफ्टवेयर डेवलप करेंगे, इसलिए आप इन छोटी-छोटी चीज़ों को इग्नोर ना करें, सही से समझें। अगर आपको प्रॉब्लम हो रही है तो आप एक बार पीछे जा करके फिर वीडियो देखें, अपने आप से ऐसे क्वेश्चंस तैयार करें और खुद से बनाएं। आज के लिए इतना ही, हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, keep watching, keep learning.